और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बनाई दाल रेसिपी जो हमने मूंग दाल और पोई के पत्ते के साथ बना के तैयार की है। आप सभी को पता है कि पोई का पत्ता बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। इस समय मार्केट में आपको पोई के पत्ता आसानी से मिल जाता है। आप इस दाल को मूंग दाल के साथ बनाइए, चने की दाल के साथ बनाइए या फिर मिक्स दाल के साथ भी बना के तैयार कर सकते हैं। इस दाल का स्वाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। थोड़े से में थोड़ी सामग्री के द्वारा ये दाल की रेसिपी बन के तैयार हो जाती है जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। तो चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं पोई मूंग दाल रेसिपी। एक बंच हमने पोई का पत्ता लिया था, उसको तीन से चार बार पानी से अच्छी तरीके से धुल के साफ़ कर लिया था और इस रेसिपी को बनाने में हमने सिर्फ पत्ते का उपयोग किया। इस तरीके से करीब पाँच से छः पत्ते को लेते हैं और इनको बारीक टुकड़े में कट करके तैयार कर लेते हैं। आप सभी को पता है कि पोई का पत्ता बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। ये एक तरह की बेल होती है और पालक से मिलती जुलती है। पोई के पत्ते के अंदर सारे विटामिन और minerals भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। इसके अंदर fiber भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। सीजन की जो भी सब्जियां होती हैं उसको अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए क्योंकि ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। और इसी तरीके से हमने एकदम से बारीक इसको कट करके तैयार कर लेना है। जो बारीक डंठल है इसको भी इसके अंदर हमने कट कर लिया। इस तरह देखिए पोई का साग हमने कट करके तैयार कर लिया। इस साग को हमने दाल के साथ बना के तैयार किया। तो एक कटोरी हमने मूंग की दाल ली है। वजन में ये लगभग सौ से सवा सौ ग्राम के करीब होगी। इसको एक थाली के अंदर निकाल लेते हैं और निकालने के बाद इसके अंदर पानी डाल देते हैं। हल्का सा इसको रगड़ते हुए दो से तीन बार धुल के साफ़ कर लेते हैं। दाल को हमने पहले ही चुन के साफ़ कर लिया था। इस तरीके से देखिए दाल को हमने साफ़ करके रख लिया। दाल को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमने एक इंच अदरक के टुकड़े को छील के उसको छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लिया। दो से तीन पीस हमने लहसुन को कट करके तैयार किया। दो से तीन पीस हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ की प्याज को और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लिया। अब दाल को पकाने के लिए सबसे पहले हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया और कुकर के अंदर पूरी दाल को निकाल लेते हैं। अब दाल के अंदर जब हमने टमाटर, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन को छोटे और बारीक टुकड़े में कट करके तैयार किया, पूरी को इसके अंदर डाल देते हैं। आप चाहें तो इसको तड़के में भी उपयोग कर सकते हैं, पर इस तरीके से दाल पकाएंगे तो पूरी तरीके हेल्दी बनेगी। अब जब हमने पोई के साग को काटा था इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। अब जिस कटोरी से हमने दाल लिया है उसी कटोरी से इसके अंदर लगभग चार से पाँच कटोरी पानी को डाल देते हैं। बाद में ज़रूरत लगेगी तो थोड़ा सा पानी इसके अंदर और डाल देंगे। तो इस तरह इसके अंदर हमने पाँच कटोरी पानी को डाल दिया। स्वाद के अनुसार एक टेबलस्पून इसके अंदर नमक डाल दिया। चौथाई टेबलस्पून इसके अंदर हल्दी पाउडर डाल दिया। हल्दी पाउडर पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो बिना हल्दी पाउडर के भी बना सकती हैं। आधा टेबलस्पून इसके अंदर हमने सांभर मसाला डाल दिया। अब इन सारी सामग्री को पहले हमने अच्छी तरीके से मिला लिया। मिलाने के बाद ढक्कन लगा के गैस की मीडियम फ्लेम पे दो सीटी पका के तैयार कर लेनी है और एक सीटी हमने लो फ्लेम पे पका के तैयार कर लेते हैं।
आपको इसके तड़के के लिए बता देते हैं, एक से दो टेबलस्पून देसी घी ले लीजिए, आधा टेबलस्पून जीरा ले लीजिए और अगर आपके पास पाउडर वाली हींग है तो एक से दो पिंच आप हींग ले सकते हैं। ये साबुत हींग थी तो हमने थोड़ी सी हींग ली है, दो पीस हमने लाल मिर्च लिया है। अब इसके द्वारा तड़के को बना के तैयार कर लेते हैं। इधर देखिए दाल अच्छी तरीके से पक के तैयार होगी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं, बहुत ज़्यादा पतली नहीं। इस दाल को हमने अच्छी तरीके से मिला लिया। मिलाने के बाद जो तड़के को बना के तैयार किया है पूरे तड़के को इसके अंदर डाल देते हैं, इसको भी अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। तड़के को डालते समय वीडियो शूट नहीं हो पाई, तड़के को इसके अंदर हमने अच्छी तरीके से मिला दिया। फिर आप इसको गर्मा गर्म चावल के साथ, रोटी के साथ खाना पसंद करेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। बच्चों को भी साग और दाल खिलाने की आदत ज़रूर डालिए, उनके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।